नमस्ते मेरे प्यारे भाई, और ssc ने नौकरियों का पिटारा खोल दिया है। आज 27 जून है और ssc ने बोला था सीना ठोक के कि 27 जून को हम mts का नोटिफिकेशन निकालेंगे और ssc ने अपने वादे के अनुसार रात 10 बजे mts का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है। अभी तीन दिन पहले ssc ने 24 जून को सीजीएल का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है मेरे दोस्त, और आपका सीएचएसएल का पेपर शुरू होने वाला है 1 जुलाई से, और सीपीओ का पेपर तो आज हो भी गया है। तो ssc काम कर रही है बेटा फुल फॉर्म में, स्टूडेंट से कई ज्यादा ऊर्जा से एनर्जी जो है ssc काम कर रही है। और ssc ने पिछले कुछ 2-3 सालों में बहुत ज्यादा इज्जत कमाई है, टाइम से पेपर करवाना, टाइम से ज्वाइनिंग देना, टाइम से एग्जाम लेना, टाइम से सिलेक्शन देना। ठीक है भाई, तो ssc भाई ऐसी काम करते रहो, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कंप्लीट जानकारी ssc mts मल्टीटास्किंग के एग्जाम से रिलेटेड। सबसे बड़ी हाईलाइट यह है कि इस बार 8326 भर्ती आई हैं, जो कि एक ठीक ठाक नंबर है mts के हिसाब से। mts में हर 2-3 साल के बाद 10,000 के आसपास वैकेंसी आती है। ऐसा इसलिए क्योंकि mts में क्वालिफिकेशन है टेंथ, ओनली 10वीं पास। तो मेरे दोस्तों, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की, केंद्रीय सरकार की सबसे छोटी भर्ती भी आप कह सकते हैं, जिसकी तनख्वाह 25 से 30 हजार के बीच में होती है, यानी कि एक ऑफिस पियोन की जॉब है एक तरीके से। तो बहुत सारे बच्चे जो इस जॉब में एंटर करते हैं वो साथ-साथ पढ़ाई भी करते रहते हैं, और लगभग आधे बच्चे है ना, 40 टू 50% बच्चे इस जॉब को छोड़ देते हैं। इस वजह से उनको बार-बार भरना पड़ता है। तो हर 2-3 साल में अच्छी खासी वैकेंसी mts में आती है और 8326 भर्ती इस बार आई हैं। मोटी-मोटी हेडलाइट्स मैं आपको बताता चलूं तो multitasking non technical staff and havildar CBIC and CBN examination 2024 का नोटिफिकेशन आया है मेरे दोस्तों। टोटल वैकेंसी है 8326, इसमें mts, mts मतलब मल्टीटास्किंग, आपको ऑफिस में कोई भी काम दिया जा सकता है, या आपको फाइल इधर उधर करने का मेरे दोस्तों, या और भी जो ऑफिसर्स को काम करवाना है कुछ भी दिया जा सकता है। 4887 वैकेंसी किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में मल्टीटास्किंग आप काम करेंगे। हवलदार in CBIC and CBN, CBIC मतलब central board of indirect taxes and custom, उसमें हवलदार मेरे दोस्त, और सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स उसमें हवलदार, यानी कि इसमें आपकी कोई फिजिकल फिटनेस नहीं चाहिए, लेकिन हवलदार अगर आपको बनना है central bureau of indirect taxes and custom में और नारकोटिक्स में, तो आपका एक फिजिकल टेस्ट भी देना पड़ेगा, और इसकी वैकेंसी 3439 है। अगर दोनों को ऐड कर दिया जाए मेरे दोस्तों तो 8326 वैकेंसी बनती है। ये वैकेंसी हो सकता है बढ़कर 10,000 का नंबर टच कर लें। अभी ये टेंटेटिव वैकेंसी है मेरे दोस्तों। आप इस नोटिफिकेशन की कंप्लीट पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है।
पंद्रह लाख स्टूडेंट हमारे साथ इस पे जुड़ चुके हैं ऑलरेडी, और मैंने यहां पर ये पीडीएफ डलवा दिया है। जैसे ही नोटिस आया उसके एक मिनट के अंदर अंदर ये पीडीएफ हमने यहां पे अपडेट करवा दिया था मेरे दोस्तों। बीस हजार बच्चों ने डाउनलोड करके देख भी लिया है अब तक, ठीक है। और भी आपको यहाँ पे बहुत सारे प्रीवियस क्वेश्चंस की पीडीएफ, हमारी है ना वीडियोस की नोटिफिकेशन इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलती है दोस्त, ठीक है। चलो अब समझते हैं मेरे प्यारे भाई कि इस नोटिफिकेशन में क्या क्या है। सबसे पहले थोड़ा बड़ा करो यार इसे। यह नोटिस आया है ssc की वेबसाइट ssc.gov.in पर, यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि आपका mts और हवलदार की पोस्ट के लिए है। इसके फॉर्म ऑनलाइन आज से भरने शुरू हो गए हैं, आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। 27 जून 2024 से फॉर्म आप भर सकते हैं और आखिरी डेट फॉर्म भरने की जो है वो है 31 जुलाई 2024, यानी कि आपको लगभग एक महीने का समय दिया जा रहा है फॉर्म भरने के लिए, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आप बोलोगे हाँ जी, लास्ट डेट 31 जुलाई है। ऑनलाइन पेमेंट की लास्ट डेट जो वो 1 अगस्त है। इसके बाद अगर हम नीचे आए मेरे प्यारे भाई, अगर आप फॉर्म भरने में कोई गड़बड़ी कर देते हैं, ये ssc ने बहुत अच्छी बात की है कि आपको टाइम देता है मेरे दोस्तों, दो दिन का आपको समय दिया जाएगा, 16 और 17 तारीख, 16 और 17 अगस्त, यानी कि आपको दो दिन का टाइम दिया जाएगा मेरे प्यारे भाई। अपने फॉर्म में सिग्नेचर में कोई डिटेल डालने में, नाम पता एड्रेस डालने में कोई गड़बड़ कर दी है तो आप लॉगिन करके अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं। ये वन डे एग्जाम है मेरे प्यारे भाई, इसमें केवल आपको एक सिंगल पेपर देना है, no interview, no descriptive, single interview दीजिए, नो टाइपिंग मेरे दोस्त। आपको यहां पे कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट देना है वो अक्टूबर नवंबर के महीने में होगा, यानी कि ये चल रहा है आपका जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर। अक्टूबर मिड के बाद ही आपका mts का पेपर होगा, यानी कि लगभग यहां पर साढ़े तीन चार महीने। mts कई सारी शिफ्टों में करवाया जाता है दोस्त, ठीक है। mts के फॉर्म भी काफी ज्यादा जाते हैं, सीजीएल से भी फॉर्म चले जाते हैं। ssc ने एक फ्री लाइन है, फ्री हेल्पलाइन नंबर भी दिया है कि अगर किसी बच्चे को कोई समस्या है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। लोग जो है मौज लेने के लिए भी इस पे कॉल करते रहते हैं बच्चे, ठीक है। चलिए अब इस नोटिस में आप देख सकते हैं मेरे दोस्तों कि ये हवलदार पे लेवल वन की जॉब है। यहां पे वैकेंसीज में बताई गई हैं कि 4887 वैकेंसी mts की है, 3439 हवलदार की है मेरे दोस्तों, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात है, नोटिफिकेशन में कोई भी चेंज नहीं है, पिछले साल का नोटिफिकेशन ही कट कॉपी बेस्ड है, बस यहां पर वैकेंसी और कुछ डेट्स चेंज की गई हैं। आगे एज लिमिट मैंने पहले बता दिया मेरे दोस्तों कि इसमें आ, आपका मैट्रिक पास 10वीं पास होना चाहिए। कोई भी बच्चा 1 अगस्त 2024 तक एज लिमिट यहाँ पे देख लेते हैं, 1 अगस्त 2024 तक आपकी एज काउंट होगी मेरे दोस्तों। हाँ जी, इन दो पॉइंटों में आपकी एज लिमिट बताई गई है 18 से 25 साल। 18 से 25 साल है मेरे दोस्तों एमटीएस की पोस्ट के लिए, एमटीएस की, यानी कि मेरे दोस्तों आपका जन्म 2 अगस्त 1999 से 1 अगस्त 2006 के बीच का होना चाहिए अगर आप एमटीएस मल्टीटास्किंग के लिए अप्लाई करते हैं। इवन हवलदार की पोस्ट के लिए इसमें आपको 18 से 27 साल आपकी एज लिमिट मांगी गई है, यानी कि अगर आपका जन्म 2 अगस्त उन्नीस सौ संतानवे से 1 अगस्त 2006 के बीच में हुआ है मेरे दोस्त, तो आप हवलदार की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। ये जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं, अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के हैं तो आपको 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि एससी एसटी वाले हवलदार की पोस्ट के लिए 18 से 27 में 5 जोड़ लीजिए, मैक्सिमम एज लिमिट में 5 ऐड कर लीजिए, 18 से 32 साल की उम्र तक फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी वालों को 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। और भी यहाँ पर बहुत सारी जो हैं बनाई गई हैं यहाँ पर कैटेगरी जिसमें आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। आगे चलते हैं, यहाँ एक्सप्लेन किया भी कैटेगरी में किस किस कैटेगरी में आपके पास क्या क्या सुविधाएं होनी चाहिए। अब आ जाते हैं मेरे दोस्तों यहां पर, ये भी कुछ नहीं है, पॉइंट नंबर क्या है, point number 9, essential education qualification. Qualification में कुछ भी नहीं है बेटो, बस यहां पे क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई है। मैट्रिक पास आपका होना चाहिए, लेकिन आपका जो रिजल्ट है 10वीं का रिजल्ट वो 1 अगस्त 2024 से पहले का होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका रिजल्ट आ रहा है दिसंबर में, वैसे आ ही जाएगा, ठीक है ना। The candidate must have pass matric examination और equivalent from a recognised board before the cut off date. 1 अगस्त 2024 से पहले आपके पास 10वीं या उसके इक्विवेलेंट की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए एक मेरे दोस्तों बोर्ड से, ठीक है बच्चे। अब मेरे प्यारे भाई हम यहां पे आ जाते हैं। ये इन्होंने अलग से हेडलाइट करके बताया कि बच्चे फोटो डालने में बहुत गड़बड़ कर देते हैं, तो कैंडिडेट को अप्लाई करने के लिए पहले से फोटो नहीं खिंचाना है। फोटो का जो मॉड्यूल है वो इस तरीके से डिजाइन किया गया कि आपको अब ऑनलाइन फोटो कैप्चर करना है, आपको फोटो कैप्चर करना है मेरे दोस्तों, और वो भरना है फोटो खींच के, ठीक है। आप बढ़िया सी जगह में जाओ जहां पे अच्छी लाइट हो, प्लेन बैकग्राउंड हो, अपनी सेल्फी लो और वो सेल्फी आपको जो है अपलोड करनी। Ensure the camera is eye level, आपकी आंखें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। पोजीशन आपको लाना है डायरेक्ट कैमरा के सामने और कैमरा में बिल्कुल आंखें से आंखें मिला के देखना है। ये पॉइंट्स बताए गए यहाँ पे कि आपको किस तरीके से फॉर्म भरना है। फेस आपका क्लियर विजिबल होना चाहिए मेरे दोस्तों।
ओके, बढ़िया फोटो स्टूडियो में भी जाके खिंचवा सकते हैं आप, और आपके कान भी विजिबल होने चाहिए। आपको कैप नहीं पहनना है, साफ साफ लिखा है यहाँ पे, कैप नहीं पहनना, मास्क नहीं पहनना, चश्मा नहीं पहनना, ईयरफोन नहीं लगाना, हेडफोन नहीं लगाना, रैपर के स्टाइल में आपको नहीं खींचना है, ठीक है, स्टाइल में फोटो खींच रहे हो, नॉर्मल सा चिलगुजा बन के आपको फोटो खिंचवाना है, ठीक है जी। और ये ऑनलाइन ही अपलोड होगा मेरे दोस्त, ठीक है। एप्लीकेशन फी की हम बात करते हैं तो ssc के सभी एग्जाम की फीस सौ रुपए, तो यहां भी आपकी फीस सौ रुपए ही लगेगी। वुमेन के लिए किसी भी कैटेगरी की वुमेन हो, एससी एसटी, उनकी फीस नहीं लगेगी कोई, ठीक है। एससी एसटी फिजिकल हैंडीकैप्ड और वुमेन की कोई फीस नहीं लगेगी। फीस आप मेरे दोस्तों ऑनलाइन ही जमा कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब आ जाते हैं यहां पर पॉइंट नंबर तेरह। पॉइंट नंबर तेरह में बताएगा कि आपका जो पेपर होगा उसके सेंटर्स कहां कहां बनाए जाएंगे, ठीक है। तो ये उन सिटीज के नाम है जहां पर आपके सेंटर्स बनाए जाएंगे mts के। ओके बच्चों, चलिए अब एग्जामिनेशन पॉइंट नंबर चौदह कि आपका एग्जाम कैसे लिया जाएगा। MTS for the post, MTS की पोस्ट के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। हवालदार की पोस्ट के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के साथ साथ फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होगा, साफ साफ लिखा हुआ है। फॉर दी mts ओनली आपको टीयर वन देना है, नौकरी ज्वाइन कर लेनी है कट ऑफ क्लियर करके। लेकिन आप अप्लाई कर रहे हैं भाई आ, जी हाँ, हवलदार की पोस्ट के लिए, तो आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट तो क्लियर ही करना है, फिजिकल एफ पीईटी और पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी देना है। mts का जो पेपर है वो केवल हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं में नहीं होता, ये हमारे राज्य की तेरह लोकल भाषाओं में लिया जाता है। आप कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट करके पेपर दे सकते हैं। जैसे कि मेरे प्यारे भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो हिंदी इंग्लिश के साथ साथ तीन भाषाओं में भी अवेलेबल रहेगा। सबसे पहले असमीस, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी, गोवा की लैंग्वेज, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू। अब जैसे कोई महाराष्ट्र से है, हिंदी या इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं है, तो वो पेपर देते समय जो आपका पेपर होना है ऑनलाइन टेस्ट, वो मराठी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकता है। कोई कर्नाटक से है तो पेपर देते समय कन्नड़ लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकता है। ये छूट केवल और केवल आपको mts के पेपर में मिलेगी, वो कि टेंथ बेस्ड पेपर है। इसके अलावा ssc को भी पेपर लेगा, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, है ना, उसमें आपको इस तरह की सुविधा नहीं मिलेगी। वहां केवल दो ही चॉइस होती है, हिंदी और इंग्लिश की। आपको तेरह रीजनल लैंग्वेज की चॉइस मिल रही है, तो किसी भी राज्य के बच्चे को कोई भी परेशानी नहीं है। सरकार ये चाहती है कि कम क्वालिफाइड लोग भी सरकारी नौकरी में आ पाए।
ठीक है, इसलिए ये सुविधा बनाई गई है। ओके मेरे प्यारे बच्चों, अब इसका टेस्ट की बात करें मेरे प्यारे भाई, तो इसका पैटर्न चेंज हो गया था पहले ही, सेम वही पैटर्न रिपीट किया गया है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में आपके दो सेशन होंगे, सेशन फर्स्ट मेरे प्यारे दोस्त और सेशन सेकंड। सेशन फर्स्ट में आपका आएगा मैथ, न्यूमेरिकल एबिलिटी और REASONING. न्यूमेरिकल एबिलिटी के 20 क्वेश्चंस होंगे, 20 सवाल, और REASONING के भी आपके 20 सवाल होंगे। ठीक है, हर एक क्वेश्चन यहां पर तीन तीन नंबर का है, तो मैथ आपको 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा, हर एक क्वेश्चन 3 नंबर का है, तो मैथ 60 नंबर का आएगा, इंग्लिश भी 60 नंबर की आएगी और 45 मिनट आपको दिए जाएंगे। तो 45 मिनट में आपको यहां पर 40 क्वेश्चंस करने हैं। सेशन फर्स्ट 45 मिनट के तुरंत बाद ऑटोमेटिकली कंप्यूटर स्क्रीन पे सेशन सेकंड ओपन हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना, बीच में कोई गैप नहीं दिया जाएगा, कोई आपको जलपान विश्राम नहीं दिया जाएगा, तुरंत हाथों हाथ लेना है। सेशन सेकंड में आपका जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज पूछी जाएगी। जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन हैं और इंग्लिश के मेरे दोस्तों 25 क्वेश्चन हैं, यानी कि इसके टोटल 50 क्वेश्चन होंगे और इसके लिए भी आपको 45 मिनट दिया जाएगा, यानी कि टोटल जो पेपर होगा वो डेढ़ घंटे का होगा। लेकिन मेरे प्यारे भाई दो सेशन में पेपर होगा, 45 मिनट सेशन फर्स्ट के लिए, 45 मिनट सेकंड सेशन सेकंड। यहां पे साफ साफ लिखा हुआ है कि सेशन फर्स्ट के कंप्लीट होने के बाद सेशन सेकंड जो है वो इमीडिएटली ओपन हो जाएगा। ठीक है, सेशन सेकंड के बाद आपका पेपर खत्म। ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा, यानी कि चार ऑप्शन होंगे, बहुविकल्पी प्रश्न होगा। There will be no negative marking in session first. Session first में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बट सेशन सेकंड में नेगेटिव मार्किंग है। सेशन सेकंड जिसमें जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश आ रही है, पचास सवाल पूछा रहे, वन मार्क की नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि एक सवाल सही करने पर आपको तीन नंबर मिलेगा और एक क्वेश्चन आपने अंग्रेजी या जनरल अवेयरनेस का गलत कर दिया तो एक नंबर काट लिया जाएगा। ध्यान रखिएगा सेशन फर्स्ट में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं। ठीक है बच्चे, ये बात ध्यान में रखनी है। चलो, मार्क्स जो होंगे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के वो नॉर्मलाइज होंगे, क्योंकि पेपर कई मल्टीपल शिफ्ट में होगा। पिछले साल ही अभी 2023 में लगभग 52 शिफ्ट में पेपर ये हुआ था, तो 40 मिनिमम 40 से 50 शिफ्टों में आपका पेपर होगा, तो इसलिए नॉर्मलाइजेशन होगा। टेंटेटिव आंसर की मेरे दोस्तों वेबसाइट पे दी जाएगी। ओके, फिर यहां पे मेरे दोस्तों आपका सिलेबस बताएगा कि मैथ में क्या क्या पूछा जाएगा। एडवांस मैथ इसमें नहीं आता है, अर्थमेटिक मैथ नंबर सिस्टम ही पूछा जाता है। एडवांस मैथ में जैसे ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा mts के पेपर में नहीं। हम मेंसुरेशन जरूर पूछा जाता है, मेंसुरेशन टू डी और थ्री डी। मेंसुरेशन तो हर एग्जाम में आता है बेटे, ठीक है ना। में लिखा भी होगा एरिया और पैरामीटर और basic geometric figure, area and perimeter और बेसिक ज्योमेट्रिक फिगर्स, ठीक है ना। बाकी जो है Area and perimeter basic geometric figures और एडवांस मैथ का कोई पोर्शन इसमें नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से REASONING का, जनरल अवेयरनेस का सिलेबस बाकी का सेम है, सीजीएल के मुकाबले ही इसका सिलेबस है। लेवल आप कम मत समझिए मेरे दोस्तों, सीजीएल के इक्विवेलेंट ही इसमें लेवल है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अब आ जाते हैं कि जो हवलदार की, क्योंकि हवलदार की अच्छी खासी पोस्ट इसमें आई है लगभग 3500, तो उसमें जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में अगर आपको हवलदार बनना है तो आपको वॉकिंग करनी पड़ेगी। वॉकिंग क्या, रनिंग ही हो जाएगी। 1600 मीटर आपको चलना है 15 मिनट में, यानी कि एक मील दूरी की आपको वॉक करनी है 15 मिनट में, ठीक है। फीमेल के, मेल और फीमेल का अलग अलग है, दोनों को मौका दिया जा रहा है हवलदार बनने का। फीमेल को 1 किलोमीटर ही चलना है, इनको 1.6 किलोमीटर चलना है 15 मिनट में, और फीमेल को 1 किलोमीटर चलना है 20 मिनट में। फिजिकल एफिशिएंसी, ठीक है भैया, नहीं कोई वजन वजन के साथ नहीं चलना, यही है बस, इसके अलावा और कुछ नहीं है। कोई ऊंची कूद और लंबी कूद इसमें नहीं है, वो सीपीओ में होता है। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में मेरे प्यारे भाई हाइट मांगी गई है, हाइट 157.5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिलेगा गढ़वालीस को, आसामीस को और गोरखास को, ठीक है भैया। चेस्ट 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए फुली एक्सपेंडेड। फीमेल की केवल हाइट है मेरे दोस्तों 152 सेंटीमीटर, ओके, और 48 केजी वेट मांगा गया, कम से कम 30-35 किलो की लड़कियां हवलदार नहीं बनेंगी, ओके मेरे प्यारे बच्चों। पीईटी और पीएसटी जो होगा मेरे दोस्तों उसको डिपार्टमेंट ही कंडक्ट करवाएगा। ये जो हमारा नारकोटिक्स है और इनडायरेक्ट टैक्सेस वाला डिपार्टमेंट है वही कंडक्ट करवाएंगे। The candidate may be called for PET PST to any centre across the country, कहीं भी बुलाया जा सकता है। ऐसा नहीं आपने फॉर्म यूपी से भरा तो आपको केरला भी बुलाया जा सकता है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ, पर ऐसा जनरली होता नहीं है, नजदीक में ही आपको बुलाया जाता है, ठीक है मेरे प्यारे भाई, ओके। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी ऐसे डिटेल लिखी हुई है बेवजह की, पर इनका कोई मतलब नहीं है। स्टेट बोर्ड बोर्ड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ेंगे। और एक मैं आपको कहना चाहता हूं, सेशन फर्स्ट जो है जिसमें मैथ और REASONING पूछा गया है उसके मार्क्स फाइनल सिलेक्शन में ऐड नहीं होंगे। फाइनल जो आपके मार्क्स है वो सेशन सेकंड के बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन होगा, बट सेशन फर्स्ट आपको क्वालिफाई जरूर करना पड़ेगा, ये बात इसमें लिखी भी होगी। चलो देखो यहां पे बात लिखी हुई है और बहुत इंपॉर्टेंट बात है। mts की पोस्ट के लिए कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा on the basis of their performance in session second of CB.
जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है उसमें जो सेशन सेकंड है इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस वाला, उसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। नॉर्मलाइज स्कोर, कैंडिडेट का नॉर्मलाइज स्कोर वो मेरे दोस्तों इस्तेमाल किया जाएगा मेरिट बनाने में। मेरिट लिस्ट केवल और केवल सेशन सेकंड की परफॉर्मेंस पे बनेगी, ठीक है, सेशन फर्स्ट की परफॉर्मेंस पे नहीं। ओके मेरे प्यारे भाई, आगे हवलदार हवलदार की पोस्ट के लिए कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे एक रेशियो सात के रेशियो में जितनी वैकेंसी अवेलेबल है for appearing in PET and PST. ये भी बात इंपॉर्टेंट है कि भैया जैसे हवलदार की पैंतीस सौ वैकेंसी है तो हर पोस्ट के लिए सात गुना बच्चे वो बुलाएंगे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए, यानी कि पैंतीस सौ का अगर सात गुना भी मिलाएं तो लगभग पच्चीस हजार बच्चे पीईटी और पीएसटी की जो है उसके लिए बुलाए जाएंगे मेरे, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसा नहीं है कि आप हवलदार की पोस्ट के लिए डिस्क्वालीफाई हो जाते, फिजिकल में आउट हो जाते हैं, लेकिन आप mts की कट ऑफ को क्लियर कर लेते हैं तो आपकी mts की पोस्ट रिजर्व रहेगी। बेशक आप हवलदार की उसमें फेल हो गए फिजिकल में, लेकिन आप mts की रेंज को क्वालिफाई करते तो आपको mts की पोस्ट मिल जाएगी, ये ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों। फिर दोबारा से भी लिखा है कि सेशन सेकंड के हिसाब से जो है आपकी कट ऑफ बनेगी। और मेरे दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं है, नोटिफिकेशन में जितनी भी मोटी मोटी बातें थी वो मैंने आपको बता दी हैं मेरे प्यारे भी। समय आपके पास बहुत कम है, ठीक है, चार महीने का कुल ही समय है और इतने समय में मेरे दोस्तों अच्छी खासी तैयारी जो है आप कर सकते हैं mts की। mts बहुत ज्यादा आसान नहीं पूछा जाता है जैसे कि बच्चों ने अपने दिमाग में हवा बना रखी है। mts का भी एक लेवल है, इसमें मैथ के सवाल काफी अच्छे आते हैं, कुछ कुछ तो अंग्रेजी के सवाल भी बहुत बढ़िया पूछे जाते हैं। अगर आप किसी बैच में जोड़ के अब से पढ़ाई करना शुरू करोगे आप सिलेबस पूरा नहीं कर पाओगे। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जो भी mts वाले बच्चे हैं वो कैरवेल एप्लीकेशन पर लाइव क्लास ना लेके हमारे रिकॉर्डेड क्लास ले, वो भी केवल अर्थमेटिक की, अर्थमेटिक की स्पेशल रिकॉर्डेड क्लास लेके जो आपको मात्र ट्रिपल फाइव डबल नाइन की फीस में मिल जाएगा, यहां से आप तैयारी कर सकते हैं। मैं mts वाले बच्चों के लिए बता रहा हूं कि अर्थमेटिक प्लस एडवांस का कॉम्बो ट्रिपल नाइन की फीस में अवेलेबल होगा दो साल की वैलिडिटी के साथ। ये सारी रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, आपको एक साथ मिल जाएंगे, आप टू एक्स थ्री एक्स की स्पीड में फास्ट फॉरवर्ड करके इनको देख सकते हैं। क्योंकि सेशन फर्स्ट केवल क्वालिफाई है तो आप वही चैप्टर पढ़ो जो केवल काम के हैं। आपको ध्यान देना है अंग्रेजी पे और जनरल अवेयरनेस पे मेरे दोस्त, ठीक है। जो बच्चे पढ़ने में ठीक ठाक है उनको बैच से पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, वो सीधा हमारी कंसेप्चुअल थ्योरी वाली बुक्स ले सकते हैं। मैथ्स की भी अवेलेबल है बच्चों, MATHS CONCEPT KING और REASONING की भी है REASONING CONCEPT KING. ये दोनों ही बुक हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में है, तो किसी को कोई परेशानी नहीं आएगी। इसमें सारे फॉर्मूले, कंसेप्ट, शॉर्टकट लिखा हुआ है और mts के पेपर में ज्यादा फॉर्मूला बेस्ड सवाल ही आते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ही होते हैं जो अच्छे होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। ये बुक आपको ऑनलाइन Amazon Flipkart पे दोनों जगह आराम से मिल जाएंगी। रिवीजन का मैं आपको तरीका बता दे रहा हूं, बहुत सारे बच्चों ने किया हुआ है, आजमाया हुआ मेथड है।
Maths wonder in second C YouTube channel आप सब्सक्राइब कर लिए। चार महीने काफी अच्छा खासा समय होता है, अगर आप चार महीने तक इस चैनल की शॉर्ट्स को फॉलो करते रहो। डेली हम तीन कंसेप्ट इस चैनल पे बताते हैं, एक एक मिनट लेके आपका दो से ढाई मिनट में आपको तीन कंसेप्ट सिखाते हैं। तो बीस में से पंद्रह सोलह सवाल आप डायरेक्ट इसी चैनल से पढ़ के क्लियर कर लोगे भाई, गारंटी में। इस चैनल पे लगभग अब तक बारह सौ शॉर्ट्स अपलोड हो चुकी हैं, सबको देख डालो। मैं कहता हूं कि आपका mts क्लियर यहीं से, ठीक है ना। सब बच्चे इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें, ये सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे क्लिक करके। एक कंप्लीट नोटिफिकेशन था mts का जो मैंने आपको बताया। कोई चीज छूट गई हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वैसे मैंने सारी चीजें कवर कर दी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। दसवीं पास बच्चों या जिन्होंने बारहवीं पास करी है उन तक ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।